हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। अभी टाइम हो रहा है मॉर्निंग का और आज के ब्लॉग की शुरुआत हो रही है मॉर्निंग टी के साथ। ये बना रहे हैं मेरे हस्बैंड, तो उन्होंने इसमें तुलसी के पत्ते, अदरक, काली मिर्च, लौंग इन सबको कूट कर डाल दिया है और अच्छे से चाय को बॉईल कर रहे हैं। चाय अच्छे से बॉईल हो चुकी है, उसके बाद इसमें उन्होंने दूध ऐड कर दिया है। और ये जो क्लिप है ना, उन्हीं ने शूट की थी, आज मॉर्निंग टी वही बना रहे हैं, तो उन्होंने ही बना ली है ये क्लिप, मैंने उनसे नहीं बोला था। और यहाँ पर साथ ही साथ उन्होंने जो है ना तवे पर आलू फ्राई कर लिए हैं, थोड़ा सा मीन्स ऑयल डालकर इनको अच्छे से सेक लिया है क्रिस्पी होने तक। और पनीर भी रखा हुआ था तो पनीर को भी अच्छे से फ्राई कर लिया, आप देख सकते हैं। तो बस ये जो है ना तैयार है, यहाँ पर प्लेट में निकाल लिए हैं। इसमें इन्होंने काला नमक, नमक, लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला ये सब डाला है, थोड़ी सी बूंदी भी डाल दी है। तो ये जो है ना आज का हमारा ब्रेकफास्ट समझ लीजिए। और बस चाय भी बनकर तैयार है। इनका जब मन होता है ना तो ये अपने आप ही बना देते हैं, या इनको लगता है कि मैं बिजी हूँ उस टाइम पर कुछ काम कर रही हूँ तो बस ये बना देते हैं। और यहाँ पर ये इन्होंने फ्राई किए है ना, सच में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहे थे खाने में। और अगर इनके हाथ की चाय मिल जाए ना मॉर्निंग में तो पूरा दिन ही बन जाता है, सच बताऊँ तो। तो चलिए हम लोग चाय पी लेते हैं। और अभी ना टाइम हो रहा है दोपहर का, काफ़ी तेज़ बारिश हो रही है, तो मैंने सोचा कि आप लोगों को दिखा देती हूँ। और मौसम ना भी काफ़ी अच्छा हो गया है, बिल्कुल भी गर्मी वाला मौसम नहीं है, ठंडक बनी हुई है क्योंकि बारिश हो रही है, बंद हो जाती है, होती है बंद हो जाती है, लेकिन काफ़ी अच्छा लगता है। तो आप लोग भी देख लीजिए वेदर, और मुझे ना बारिश देखना काफ़ी अच्छा लगता है।
Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? होप आप लोग अच्छे ही होंगे। और अभी टाइम हो रहा है इवनिंग का, तो बस मैं जा रही हूँ किचन में। वहाँ पर मुझे जो है ना बर्तन वगैरह सेट करना है और साथ ही साथ मैं बनाऊँगी रवे का हलवा। तो रवे का हलवा मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है, आप लोगों को पता है कि मीठा मैं ज़्यादा नहीं खाती हूँ, मेरे हस्बैंड खा लेते हैं। और मैं बहुत ही कम, आपने देखा होगा महीनों तक जो है ना रवे का हलवा नहीं बनाती हूँ। तो अभी मैं इसलिए बना रही हूँ क्योंकि भैया आ रहे हैं, जो सबसे छोटे वाले देवर हैं ना वही आ रहे हैं। तो मैं पूछ लेती हूँ उनसे कि आप कुछ खाओगे क्या, तो मैं बना लूँ। तो वो बोल रहे थे कि रवे का हलवा बना लेना थोड़ा। तो मैं ये सोच रही हूँ जब वो आ जाएंगे ना उसी टाइम बनाऊँ, क्योंकि हलवा जो है ना गरम गरम ही अच्छा लगता है खाने में। तब तक मैं जो है ड्राई फ्रूट वगैरह कट करके रख दूँगी और जो किचन के काम है वो मैं कर लूँगी। तो चलिए आप लोगों से मिलती हूँ मैं थोड़ी देर बाद।
तो बस यहाँ पर जो बर्तन हैं उन्हीं को मैं लगा रही हूँ जगह पर। और इवनिंग में जब किचन में आओ ना तो यही काम होता है सबसे पहले कि बर्तनों को लगाना होता है, क्योंकि अच्छे से सूख भी जाते हैं और उसके बाद फिर बास्केट भी खाली करनी होती है, क्योंकि फिर बर्तन क्लीन करेंगे तो उनको रखना होता है इसीलिए। और मैंने जो है ना रवे का पैकेट भी निकाल लिया, आप देख सकते हैं प्लेटफॉर्म पर रखा हुआ है, क्योंकि कंटेनर में ख़त्म हो गया था। तो जो पैकेट लेकर आई थी ना उनको ही मैंने यहाँ पर निकाल लिया है। और बस मैंने कढ़ाई गैस पर रख दी है क्योंकि हलवा बनेगा इसीलिए। और बस बर्तन जो है ना सारे मैंने लगा दिए हैं जगह पर। और उसके बाद यहाँ पर मैं निकाल रही हूँ ड्राई फ्रूट कंटेनर में से जो जो डालना है। तो बस बादाम, काजू, किशमिश, चिरौंजी, सूखा नारियल ये सब मैं निकाल लूँगी। उसके बाद इनको मैं कट कर लूँगी। अभी भैया नहीं आए हैं, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि ये तैयारी मैं कर लेती हूँ, जब वो आएंगे ना उस टाइम बस हलवा बना दूँगी। बनाकर तो पहले भी रख सकती थी, लेकिन वो जो है ना ठंडा हो जाता है और गर्म ही अच्छा लगता है हलवा खाने में। और मेरे कुछ सब्सक्राइबर हैं, चलिए उनको मैं विश कर देती हूँ। सबसे पहले मैं अपने सिस्टर को विश करना चाहूँगी, उनका बर्थडे है थर्टी वन अगस्त को। और मैं जो है ना ये ब्लॉग पहले का है इसलिए सामने से नहीं बोल पाई, तो अभी यहाँ पर उनको विश करती हूँ। Wish you happy birthday my dear lovely sister. और बस भगवान आपको लाइफ की सारी खुशियाँ दे, आप जो भी काम करो उसमें खूब तरक्की मिले, खूब खुश रहो। तो बस मुझे उनको विश करना था फ़ोन पर, तो हमने विश कर ही दिया था। और आप लोगों ने भी इतनी प्यारी प्यारी विशेष दी हैं उन्हें, सो उसके लिए thank you so much. बस इसी तरह से हम दोनों बहनों को है ना प्यार और सपोर्ट देते रहिएगा। अब मैं जिनका नाम लूँगी वो है धर्मेंद्र यादव। इनकी बेटी का बर्थडे है इकतीस अगस्त को, उसका नाम है दीक्षा और वो थ्री ईयर की हो जाएगी। So wish you happy birthday बेटू, आप खुश रहो, हैप्पी रहो, गॉड आपको लाइफ की सारी खुशियाँ दे। तो बस यहाँ पर जो ड्राई फ्रूट हैं उनको मैंने कट कर लिया है। और है दीक्षा सिंह, इनका बर्थडे था पच्चीस अगस्त को। इन्होंने मुझे काफ़ी लेट बताया है किसी रीजन से। So belated wish you happy birthday Diksha ji, आप खुश रहिए, हैप्पी रहिए। और है चंचल वर्मा, इनका बर्थडे है एक सितंबर को। So wish you happy birthday Chanchal ji. और है प्रीति दलाल, इनके हस्बैंड का बर्थडे भी एक सितंबर को ही है, उनका नाम है Monu Sangwar. So wish you happy birthday. तो बस इन्हीं लोगों को मुझे विश करना था। और यहाँ पर मैं जो है ना कंटेनर में भर रही हूँ मूंग दाल की बड़ी, जो कि मेरी मम्मी ने भेजी थी, रखी हुई थी, तो उनको भी मैंने कंटेनर में भर के रख दिया है। और वो घर पर ही बनाती हैं तो काफ़ी अच्छी लगती हैं, मार्केट की बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती हैं, तो हम तो कभी मार्केट से नहीं लेते हैं क्योंकि मम्मी बनाती हैं तो वही जो है ना हमेशा भेज देती हैं।
तो बस वही जो है ना काफ़ी अच्छी लगती हैं खाने में। और भैया आ गए थे तो यहाँ पर मैं जो है ना हम लोगों के लिए चाय बना रही हूँ और चाय को मैंने दूसरी गैस पर ट्रांसफ़र कर दिया है। और यहाँ पर मैं बना रही हूँ हलवा, उसी के लिए मैंने कढ़ाई में देसी घी ऐड कर दिया है और बस घी गर्म हो गया है। उसके बाद यहाँ पर मैंने रवा ऐड कर दिया है और घी की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखो ना हलवे में तो ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। वैसे भी डेली तो इतना घी कोई खाता नहीं है, हलवे वगैरह में ही अच्छा लगता है। और बस मैं जो है ना इसको कंटिन्यू चला रही हूँ क्योंकि इसका कलर गोल्डन कलर का हो जाए और हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है, मीन्स चलाना है, वरना जो रवा है ना वो जल जाएगा। तो गैस का फ्लेम मैंने स्लो और मीडियम के बीच करके रखा है और इसको बस मैं अच्छे से चलाती जा रही हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं रवा अच्छे से भुन चुका है। इसमें मैंने कटे हुए ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं और बस इसमें पानी ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी चीनी टेस्ट के अकॉर्डिंग और बस इसको जो है पकने दूँगी। तो यहाँ पर मैंने चाय में दूध भी ऐड कर दिया है, चाय बॉयल हो रही है, साथ ही साथ जो हलवा है ना वो भी बन रहा है। और पहले हम लोग चाय पियेंगे, हलवा तो बाद में खाएंगे क्योंकि मीठे मीठे का कॉम्बिनेशन साथ में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और यहाँ पर ये आप देख सकते हैं हलवा बन रहा है। तो मैंने बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं बनाया, थोड़ा ही बनाया है क्योंकि उनको भी थोड़ा ही खाना था और मुझे तो ज़्यादा पसंद है नहीं और इन्होंने भी थोड़ा सा ही खाया था। फिर जो है ना रखा रहता है, बच जाता है, तो इसीलिए मैंने थोड़ा ही बनाया है। और बस चाय बन चुकी है। यहाँ पर मैं निकाल रही हूँ नमकीन पैकेट में से, आलू भुजिया है ये, क्योंकि कंटेनर में ख़त्म हो गई है आलू भुजिया, तो बस मैंने पैकेट में से निकाल दी है। और बस चाय भी बनकर तैयार है। तो मैं यहाँ पर चाय को भी छान रही हूँ और हलवे वाली जो गैस है ना उसको बिल्कुल स्लो कर दिया है मैंने, ताकि ये जो है ना बिल्कुल धीमी फ्लेम पर बनता रहेगा। और बस चाय जो है ना तब तक हम लोग पी लेंगे। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा नमकीन और लेकर जा रही हूँ हम लोगों के लिए। तो बस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हलवा बनकर तैयार हो चुका है। और मैं जो है ना पहले थोड़ा हलवा निकाल दूँगी क्योंकि गणपति जी को भोग लगेगा, उसके बाद ही हम लोग खाएंगे, उनको पहले भोग लगा दूँगी। और यहाँ पर हलवा बन चुका है, लेकिन इसमें मैं फिर से जो है ना देसी घी डालूँगी ऊपर से एक चम्मच और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। हलवा बनने के बाद हमेशा थोड़ा सा देसी घी जो है ना बाद में ज़रूर डालें और टेस्ट बढ़ जाता है। तो बस गर्मा गर्म रवे का हलवा बनकर तैयार है। जिस जिसको पसंद है मीठा खाना और हलवा खाना, सो आ जाइए आप लोग भी हमारे साथ खाने के लिए। तो यहाँ पर मैं अब इसको निकाल लूँगी प्लेट में। चाय पिए हुए थोड़ा टाइम हो गया है, तो बस मैंने यहाँ पर दो प्लेट में ही निकाला है इन लोगों के लिए, क्योंकि मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था खाने का। तो बस ये बनकर तैयार है। और बस अभी जो है ना भैया जा चुके हैं। यहाँ पर मैं जो है ना मिश्री और सौंफ को मिक्स कर रही हूँ। तो ये मीठी वाली सौंफ है और ये है मिश्री, जो कि एक साथ ही लेकर आ जाते हैं हम। तो बस यहाँ पर जितनी ज़रूरत थी उतनी मैंने मिक्स कर दी है, डाल दी है। और अच्छे से मिक्स करके ना इस तरह की जो ये डिब्बी है ना पास पास की, इसमें मैं भर दूँगी।
क्योंकि हम लोग जो है ना डेली खाना खाने के बाद इसको खाते हैं। और ये जो डब्बी खाली हो गई थी ना पास पास की तो मैं इसी में भर दे रही हूँ अच्छे से वॉश करके, क्योंकि निकालने में आसानी रहती है, उतनी ही निकालो और खा लो। तो बस यही है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं। अगर आज का ये ब्लॉग आप लोगों को पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो भी मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो को वॉच कर रहे हैं, मैं आप सभी से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching. और यहाँ पर देखिए मैंने इसको भर दिया है और आप लोगों को दिखा रही हूँ किस तरह से निकाल कर हम लोग खाते हैं।